हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालवीया एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, एनपीसीआई की तरफ से 2024 में एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई है, जिसके बाद से यहां पर आपको जो है 55 बैंकों में एक नई सर्विस देखने के लिए मिलेगी। अब दोस्तों, अगर आपकी जो बैंक है इन 55 बैंकों में से है तो आप जो है उसको चेक कैसे करेंगे और कौन सी वो जो नई सर्विस है जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, तो वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है। तो वीडियो में बने रहिए एंड तक और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिए। इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट आप लोगों को हमारे चैनल पे मिलते रहता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि अगर आपका जो है किसी भी बैंक में अकाउंट है तो आपको जो है फोन पे, गूगल पे या किसी भी तरह का यूपीआई जनरेट करने के लिए या आपको जो है किसी भी तरह का यूपीआई बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए होता था एटीएम, ठीक है ना। बिना एटीएम के आप जो है किसी भी तरह का upi pin नहीं बना सकते थे, यूपीआई जनरेट नहीं कर सकते थे, चाहे आपका फोन पे अकाउंट हो, भीम यूपीआई हो या आपका गूगल पे अकाउंट हो, पेटीएम वगैरह कुछ भी हो, ठीक है ना। बिना एटीएम कार्ड के आप जो है यहां पर किसी भी तरह से अपना upi pin सेट नहीं कर सकते थे। लेकिन यहां पर रिसेंटली एनपीसीआई ने बहुत ही बड़ी खुशखबरी दे दी है सभी ग्राहकों के लिए। 55 बैंकों में जो है आधार यूपीआई सिस्टम को लॉन्च कर दिया है। सो आप जो है किस तरह से चेक करेंगे कि आपका कौन सा बैंक है और आप यहां पर यूपीआई कैसे बनाएंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं upi pin generate करने का तरीका, वो भी आधार कार्ड से। उसके बाद में यहां पर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि वो कौन कौन सी बैंकें हैं जिसका आप जो है यूपीआई आधार से बना सकते हैं। तो दोस्तों, जिस किसी भी एप्लीकेशन का आप upi pin बनाना चाहते हैं, आपको सिंपली करना क्या होगा, उस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में पहले तो इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है ना। आप जो है भीम यूपीआई कर सकते हैं, फोन पे कर सकते हैं, गूगल पे कर सकते हैं। अब जैसे ही आप अपना एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं तो फिर आपको जो है वहां पर अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड कर देना है, ठीक है ना। जो भी आपका मोबाइल के साथ में बैंक रजिस्टर्ड है उस बैंक को फाइंड कर लेना है। आपको जनरेट यूपीआई वाले ऑप्शन पर जाना है। यहां पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। पहले आपको एक ही ऑप्शन देखने के लिए मिलता था डेबिट एटीएम कार्ड का, ठीक है ना। लेकिन यहां पर अब आपको जो है दो ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, जिसमें कि आप यहां पर आधार कार्ड को भी इंक्लूड कर दिया गया है। मतलब आप जो है आधार नंबर से ही अपना upi pin बना सकते हैं। तो आपको जो है आधार वाले ऑप्शन को टिक मार्क करना है, कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहां पर आपको जो है अपने आधार कार्ड के सिक्स डिजिट, ठीक है ना, लास्ट वाले सिक्स, वो आपको यहां पर इंटर कर देना है एंड कंफर्म करना है। उसके बाद यहां पर आपको जो है क्रिएट पिन का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहां पर आपका बैंक का नाम भी आ जाएगा। आपको सिंपली क्रिएट पिन वाले बटन पे क्लिक करना है। अब आपको जैसे ही आप क्रिएट पिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे, आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको यहां पर फिल कर देना है। जैसे कि आप देख रहे हैं आधार ओटीपी, अगर आपको ओटीपी नहीं जाता है तो आप रिसेंड कर सकते हैं। अब दोस्तों, जैसे ही आप यहां पर ओटीपी फिल कर देंगे तो फिर आपका जो बैंक के साथ में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आपको यहां पर फिल कर देना है। उसके बाद यहां पर आपको set six digit UPI pin का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको जो है यहां पर अपना एक upi pin बना लेना है, ठीक है ना। उसको यहां पर एक बार फिर से कंफर्म कर देना है। जैसे ही आप कंफर्म कर देते हैं तो आपका upi pin यहां पर जनरेट कर दिया जाएगा। ये तो था प्रोसेस दोस्तों। अभी ये वाला जो प्रोसेस मैंने आप लोगों को एक्सिस बैंक का बताया, लेकिन यहां पर जो है 55 बैंक में आधार यूपीआई सिस्टम को लॉन्च कर दिया है एनपीसीआई के द्वारा।
तो दोस्तों उसके लिए मैंने आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड कर दिया है जो कि एनपीसीआई की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है, ठीक है ना। तो तो यहां पर आपको जो है बताया गया है, जैसे कि आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं, live bank supporting Aadhaar OTP, मतलब जितने भी सारे ऐसे बैंक हैं जो कि आधार ओटीपी को यहां पर सपोर्ट करते हैं, जितने भी सारे बैंक हैं उनकी सबकी लिस्ट यहां पर दे दी गई है, ठीक है ना। अब यहां पर आप देख सकते हैं कि इनमें से कौन सा बैंक आपका है, आपका बैंक यहां पर है या नहीं है, आप मुझे comment सेक्शन में जरूर से बताइएगा। अगर आपका बैंक यहां पर है तो आपके लिए बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। लेकिन अगर आपका बैंक यहां पर नहीं है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, जितने भी सारे बाकी के बैंक हैं वो भी जल्दी यहां पर ऐड कर दिए जाएंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है आधार के माध्यम से ही सारे काम कर पाएंगे। आपको जो है एटीएम कार्ड की जरूरत नहीं है, आपको किसी भी तरह से बैंक पासबुक की आवश्यकता नहीं है। आपका जो आधार कार्ड है वही आपका एटीएम कार्ड है, वही आपका जो है सब कुछ है, ठीक है ना। उसी को आपको जो है संभाल के रखना है। आधार कार्ड को कहीं पे शेयर भी नहीं करना है। कहीं पे अगर आप जो अपना आधार कार्ड शेयर कर रहे हैं तो मास्क आधार को शेयर कीजिएगा, ठीक है ना। जैसे कि अगर आप होटल रेस्टोरेंट कहीं पर भी अगर आप लगाते हैं तो मास्क आधार कार्ड का यूज करें, क्योंकि अब से आपका जो आधार कार्ड है वो एटीएम बन चुका है। तो दोस्तों ये थी एनपीसीआई की एक बड़ी अपडेट। I hope कि आज के इस वीडियो में आपको जो है प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा। इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगी मुझे comment सेक्शन में जरूर से बताइएगा। और हाँ, इसी तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।